आज मैं आपको बताने वाला हूँ train में जो different different coach codes होते हैं उसके बारे में बताने वाला हूँ। जैसे कि आपका A one, B two, D two, C one, ये सब लिखा रहता है ना, उसका मतलब क्या होता है। बहुत सारे train के कोचेज के कोड होते हैं, बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है। तो पूरा जानकारी हम देने वाले हैं आपको, क्योंकि बहुत सारे लोग हमारे देश में जो है train में सफ़र करते हैं, ट्रैवल करते हैं, तो उनको ये जानकारी होना बहुत आवश्यक है, ठीक है। तो अब जैसे कि ये कोच है यहाँ पर train का, ठीक है ना, तो यहाँ पर ये कोच दिया हुआ है। तो इसमें जैसे कि यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर देखिए जैसे कि यहाँ पर एस एस सिक्स लिखा हुआ है, ठीक है ना, एस सिक्स लिखा हुआ है, तो इसका मतलब क्या है। इसी तरह एस सिक्स के अलावा बहुत सारे नंबर लिखे रहते हैं, तो उसका मतलब क्या होता है, एक्चुअल चीज़ क्या है, वो समझाने वाला हूँ मैं आपको। चलिए यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ क्या क्या यहाँ पर कोचेस है, आपको समझ में आएगा। देखिए बोगी पर ए लिखा रहता है, इसका मतलब होता है बोली ए का मतलब होता है, देखिए ए का मतलब होता है यहाँ पर two tier air condition coach, ठीक है ना। बी लिखा रहता है, बी वन बी टू ये सब लिखा है, इसका मतलब है three tier air condition coach. C का मतलब होता है एयर कंडीशन चेयर कार, ठीक है। डी का मतलब होता है second class seat which can be second second class होता है, ठीक है ना। डी का मतलब सेकंड स्लीपर जो होता है आपको कहा जाता है, उसका मतलब। उसके बाद आपका जो है मैं बता रहा हूँ यहाँ पर ये होता है आपका, एक मिनट फिर से मैं बता देता हूँ। यहाँ पर डी का मतलब देखिए second class seat which can be book. E का मतलब होता है executive chair car. E X T का मतलब होता है एक्स्ट्रा कोच। डी ई का मतलब होता है combination of executive class and उसके बाद एंड सेकंड क्लास होगा, ठीक है ना। इसके बाद यहाँ पर देखिए जो है एफ का मतलब होता है non AC first class. G का मतलब होता है three tier air condition, Garib Rath है ये। एच का मतलब होता है first class air condition. H A का मतलब होता है combination of H N A class, ठीक है। एच बी का मतलब होता है combination of H N B class. J का मतलब होता है Garib Rath chair car. R A का मतलब होता है two tier air condition R A C. R B का मतलब होता है three tier air condition R A C, ठीक है। आर जी का मतलब होता है three tier air condition R A C Garib Rath. R S का मतलब होता है sleeper class R A C. S का मतलब होता है स्लीपर क्लास वर्सन, ठीक है ना। एस ई का मतलब होता है सेकंड क्लास एग्जीक्यूटिव चेयर। तो ये सारे train के बोगी पर लिखे रहते हैं कोड, इसका मतलब आपको मैंने आपको समझाया, ठीक है। अब मैंने सारा कोच का कोड के बारे में आपको बताया। अब किसी कोच कोड के बारे में आपको विस्तार से अगर जानना है ठीक है, विस्तार से जानना है तो आपको मैंने जो है कमेंट करने का मौका देता हूँ, आप कमेंट कीजिए, मैं आपको उसके बारे में स्पेशल वीडियो बना के दिखाऊंगा। फिलहाल मैंने आपको जो है शॉर्ट कोड में बता दिया है कौन कोड का मतलब क्या होता है, ताकि आपको समझने में दिक्कत ना हो। विस्तार से जानकारी के लिए आप कमेंट भी कर सकते हो, किसी कोच का पोजीशन लिख, कोच, कोच का नाम लिख के, कोड लिख के हम आपको विस्तार से बता देंगे, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ठीक है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद।